नमस्कार दोस्तों। तो देखिए, आज मैं बाज़ार गई थी तो वहाँ से मैंने एकदम ही फ्रेश पालक लेके आई हूँ। तो चलिए इसकी रेसिपी आपके साथ शेयर करती हूँ। तो यहाँ पे मैंने इसे बहुत अच्छे से धो के काट लिया है और इसके साथ काट लिए हैं दो आलू और ले लिए थोड़ी सी बरी। अब इसको बघारने के लिए मैंने लहसुन और मिर्ची ली है और थोड़ी से हरे मटर और दो टमाटर काट लिए हैं। तो चलिए इसे बघारते हैं। सबसे पहले हम अपनी बरी को फ्राई कर लेंगे जब तक कि ये गोल्डन ब्राउन ना हो जाए। तो ये देखिए, ये बिल्कुल गोल्डन ब्राउन हो चुकी है। ये देखिए, तो अब मैंने इसे निकाल लिया है। अब मैं इसे, अब मैं इसमें डालूँगी लहसुन और उसे भी थोड़ा गोल्डन ब्राउन हो जाने दूँगी। अगर आपको मेरा चैनल पसंद आता हो तो आप इसे प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। अब मैंने इसमें हरी मिर्च डाल दी है और डाल दी है मटर। मेरी मटर सॉफ्ट हो चुकी हैं तो अब मैं इसमें डाल दूँगी टमाटर और उसी के साथ डाल दूँगी हल्दी, थोड़ी सी धनिया और नमक डाल दूँगी स्वाद अनुसार। अब इसको थोड़ा ही चलाऊँगी और इसके इसमें डाल दूँगी मैं जो मैंने भाजी काट के रखी हुई थी, तो वो पूरी भाजी मैं इसमें डाल दूँगी और उसी के साथ डाल दूँगी मैं बरी और इसे मैं बहुत अच्छे से चला के और ढाँक दूँगी। इसको हमें मीडियम आंच में पकाना है क्योंकि पालक अच्छा खासा पानी छोड़ती है तो बरी हमारी आराम से पक जाएगी। तो अब थोड़ी देर इसे चला के मैं इसे ढाँक दूँगी ताकि ये अच्छे से सॉफ्ट हो जाए, बरी पक जाए और आलू भी पक जाए। ये देखिए, मैंने इसे अच्छे से चला लिया है, अब मैं इसे ढाँक दूँगी। आइए अब देख लेते हैं। तो ये देखिए पालक ने कितना पानी छोड़ा है। तो अब हम चेक कर लेते हैं हमारी बरी पक रही है कि नहीं। तो हमारी बरी पहले तो नहीं पकी थी, फिर मैंने फिर ढाँक के इसको पकाया है। और अब यहाँ आप देख सकते हैं कि मेरी बरी भी पक चुकी है। ये देखिए, ये अच्छी खासी पक गई है और आलू भी मेरे पक चुके हैं। तो अब हम क्या करेंगे कि इसको खुला छोड़ देंगे और तेज़ आंच में ही इसको अच्छे से फ्राई कर लेंगे और फिर उसके बाद हम इसको कर लेंगे सर्व। जब इसका पूरा पानी ख़त्म हो जाएगा उसके बाद ही आप गैस बंद करिएगा। तो ये देखिए मेरी palak ki bhaji बनके बिल्कुल हो चुकी है तैयार। तो आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा आपको कैसी लगी। Thanks for watching.